मित्रों, डर सबको लगता है, गला सबका सूखता है और जब गला सूखता है तो नए नए पैतरे आते हैं। अब देखिए ना, गैस के का दाम कम हो गए ना, हैं गैस के दाम कम हो गए, अब one nation one election का पैतरा आ गया है। तो चलिए सबसे पहले जोर जोर से तालियां बजा दीजिए हमारी सरकार के लिए। अभी बात करते हैं one nation one election की कि आखिर दिक्कत क्या है इसमें और भारतीय जनता पार्टी का तर्क क्या है और ऐसी क्या आपदा आ गई, ऐसा क्या अर्जेंट है कि जल्दी जल्दी विशेष सत्र बुला करके और one nation one election की बात की जाएगी। तो सबसे पहले आइए हम समझते हैं bjp का जो तर्क है, भारतीय जनता पार्टी का तर्क है कि चुनाव की वजह से देश में बहुत खर्चा हो जाता है, जनता का पैसा खर्चा होता है, इसलिए जब सारे चुनाव एक साथ होंगे तो ये खर्चा कम हो जाएगा, बार बार इलेक्शंस का जो खर्चा होता है वो बच जाएगा। कितनी चिंता है ना जनता की, देखिए तो आ लेकिन जो आंकड़े हैं वो कुछ और बताते हैं। चुनावों में पैसा खर्चा किसका होता है, आपको एक बात बताती हूं मैं। हमारा देश जिसको थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहते हैं, हमारा देश जो कि विकासशील देश है, जहाँ पे अस्सी करोड़ लोग भूखे पेट सोने जाते हैं, हमारे देश के नाम पे एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। वर्ल्ड रिकॉर्ड है दुनिया का सबसे महंगा चुनाव कराने का। दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव दुनिया का सबसे महंगा चुनाव था। आठ बिलियन डॉलर खर्चा किया गया है। अभी मैं डॉलर में बता रही हूँ, आप रुपयों में देखिए, ये संख्या देखिए, स्क्रीन खत्म हो जाएगी लेकिन जीरो नहीं खत्म होगा। भारतीय जनता पार्टी जो कि जनता को ये कह रही है कि पैसा खर्चा हो जाता है, हमें बड़ी चिंता है आपकी, भारतीय जनता पार्टी ही सबसे ज्यादा खर्चा करती है। आठ बिलियन डॉलर में से लगभग आधा खर्चा खुद भारतीय जनता पार्टी ने किया। खुद भारतीय जनता पार्टी ने जो जानकारी बताई, जो रिकॉर्ड दिया कि दो हज़ार सोलह से सत्रह और इक्कीस से बाईस में हमें दस हजार करोड़ से ज्यादा के डोनेशन मिले हैं, दस हजार करोड़। और बात ये देखिए कि बाकी जो पार्टियां हैं देश की, सब के सब मिला करके जितना डोनेशन उन्हें मिला है उनसे तीन गुना ज्यादा अकेले भारतीय जनता पार्टी को मिला है। तो तुम जनता का पैसा नहीं बचाना चाहते हो, तुम अपना पैसा बचाना चाहते हो। तुम चाहते हो कि वो जो पैसा आता है वो चुनाव में खर्च ना करना पड़े। रिपोर्ट्स बताती हैं कि दो हज़ार उन्नीस का जब चुनाव हुआ था तो उसमें सबसे बड़ा खर्चा रैलियों में, पी आर में, संबोधनों में गया था। आप देखते ही हैं संबोधन किस तरह के होते हैं, किस प्रकार के होते हैं। लेकिन दूसरा सबसे बड़ा खर्चा था कि जनता को, वोटर्स को डायरेक्ट पैसा दिया नेताओं ने, यानी कि ये तो इलीगल है, तो फिर इलीगल काम मत करो। इलीगल काम करोगे, इलीगल काम करने में पैसे खर्च करोगे और फिर कहोगे कि अरे यार खर्चा बड़ा हो गया है, मत करो ना, सिंपल सॉल्यूशन है। खैर, ये रहा भारतीय जनता पार्टी का पक्ष। लेकिन अब बात करते हैं विपक्ष की। अब बात करते हैं उन लोगों की, उन कानूनविदों की जो कि कह रहे हैं कि इससे दिक्कत होगी, ये संविधान के लिए, हमारे देश के लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है। उनके क्या तर्क हैं?
दिक्कत one nation one election से नहीं है, इसके पीछे जो छिपा एजेंडा है उससे है। One nation one election one party one leader agenda है राज्यों में जो पार्टियां हैं उनको कमजोर करने का, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को भी पता है कि उसके लिए सबसे बड़ी चुनौती दूसरी नेशनल पार्टी congress नहीं है, उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती है अलग अलग राज्यों में जो राज्य की पार्टियां हैं, जो लोकल पार्टियां हैं, वो उनको सबसे ज्यादा तंग करती हैं। जहां जहां पर भी जिन जिन राज्यों में लोकल पार्टियां मजबूत होती हैं वहां भारतीय जनता पार्टी को दिक्कत हो जाती है। चाहे आप दिल्ली की आम आदमी पार्टी को ले लें, चाहे बंगाल के तृणमूल congress को ले लें, चाहे आप बिहार की बात कर लें, भाजपा को मशक्कत बहुत करनी पड़ती है। एक रिपोर्ट बताती है कि अगर एक साथ लोकसभा और पूरे देश के सभी राज्यों में विधानसभाएं होती हैं तो सतहत्तर प्रतिशत लोग एक ही पार्टी को वोट देंगे। और अगर यही अंतर छह महीने का हो जाता है कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में छह महीने का अंतर हो, तो लगभग इकसठ परसेंट लोग एक ही पार्टी को वोट देंगे। यानी कि जैसे जैसे अंतराल बढ़ता जाएगा वैसे वैसे अंतर बढ़ता जाएगा। और भारतीय जनता पार्टी ने ये चीजें झेली हैं। आप कर्नाटक की बात कर लीजिए, लोकसभा चुनावों में कर्नाटक में अट्ठाईस में से पच्चीस सीटें भाजपा को गई, लेकिन जब विधानसभा चुनाव हुए तो भाजपा को औंधे मुंह गिरना पड़ा। यही हाल राजधानी दिल्ली में भी रहा। राजधानी दिल्ली में दो हज़ार उन्नीस के चुनावों में सातों के सातों सांसद भारतीय जनता पार्टी के चुने गए, जनता ने चुना। लेकिन वहीं जब विधानसभा के चुनाव हुए तो सत्तर में से बासठ सीटें आम आदमी पार्टी को गई और आठ सीटें भारतीय जनता पार्टी को। यानी कि विधानसभा के चुनाव एक जरिया होते हैं जनता को केंद्र सरकार से ये कहने का कि देखो भैया, तुम्हारे काम से हम संतुष्ट नहीं हैं, हमारे पास ऑप्शन है, इसीलिए हम उस दूसरे ऑप्शन को चुन रहे हैं। केंद्र सरकार राज्य सरकार एक होने का क्या नतीजा होता है ये आप मणिपुर से पूछिए। मणिपुर में हैवानियत की हदें पार हो चुकी हैं, मणिपुर में महीनों से आग लगी हुई है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकार वहां पे क्या कर रही है? वो केंद्र सरकार के एजेंडे को पुश करने में लगी हुई है। मणिपुर में विधानसभा का सत्र चला और ग्यारह मिनट ही चला ये सत्र, लेकिन इसमें आपको क्या लगता है कि राज्य के मुद्दों पर बात हुई होंगी? बिल्कुल नहीं, बात हुई चंद्रयान पे। भारतीय जनता पार्टी को भी पता है कि ये जो मोदी लहर नाम का गुब्बारा है वो कब कब फूट चुका है और वो गुब्बारा वापस जनता के ऊपर चलने वाला है नहीं। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी कोशिश कर रही है कि राज्यों में कैसे भी करके कोई भी तिकड़म लगा करके अपनी जड़ें मजबूत की जाएं। अब आप देखिए अंतर क्या होता है लोकसभा और विधानसभा के चुनावों में। लोकसभा के चुनाव जब होते हैं तो उसमें मुद्दे अलग होते हैं, विधानसभा चुनाव में मुद्दे लोकल होते हैं कि हमारे विधायक ने काम नहीं किया, हम उसको वोट नहीं देंगे, हमारे नेता ऐसे हैं वैसे हैं। लेकिन दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव आप याद करिए, मुद्दे क्या थे? पाकिस्तान, सर्जिकल स्ट्राइक, पुलवामा, और कश्मीर में बिहार के लोग छठ मनाएगा कि नहीं मनाएगा, ये मुद्दे थे। लेकिन वही जब विधानसभा के चुनाव हुए, अलग अलग जगहों पे जनता ने अपने हिसाब से सरकारें चुनी, क्योंकि वो इन मुद्दों की जगह लोकल मुद्दों को देख करके वोट कर रही थी। और यही कारण है लोकसभा चुनाव आगे आने वाले जो होने वाले हैं, आपको क्या लगता है कोई किसी ठोस मुद्दे पे बात होगी? वोट लिया जाएगा वही पाकिस्तान चीन टाइप के मुद्दों पे वोट लिया जाएगा, जी ट्वेंटी पे वोट लिया जाएगा, चंद्रयान पे कि हमने रॉकेट उड़ा दिया था, चंद्रयान का क्रेडिट हमको जाता है, इसरो के साइंटिस्टों को नहीं। तो यही मुद्दे होंगे। लेकिन विधानसभा में मुद्दे दूसरे हो जाते हैं। लेकिन डर इतना है कि ये लोग सिर्फ इसलिए ताकि सत्ता बनी रहे, इसके लिए तमाम विधानसभाएं भंग करेंगे, जहां पे तुरंत चुनाव हुए हैं वहां पे भी, और अलग अलग राज्यों में शुरू से चुनाव करवाएंगे, यानी कि जमीन आसमान एक कर देंगे, लेकिन काम की बात नहीं करेंगे और काम नहीं करेंगे। हमारे अधिकारों का हनन करने की कोशिश की जा रही है, हमारे अधिकारों को हमसे छीना जा रहा है, हमारा अधिकार कि हम अपनी सरकार के खिलाफ आवाज उठा सकें, हमारा अधिकार कि अगर हम तुम्हारे काम से खुश नहीं हैं तो हम अपना दूसरा ऑप्शन देखें, हमारे सामने से ऑप्शन ही खत्म कर दिए जा रहे हैं। यानी कि एक बार सरकार चुन लिया तो उसके बाद से जलो कटो मरो, तुम अगले पांच साल तक कुछ नहीं कर सकते हो। यानी कि लोकतंत्र में हमारे जो अधिकार है उनको खत्म करके तानाशाही लेकर के आने की कोशिश हो रही है। खैर, तो बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया हो तो और लाइक कर ही दीजिए, बाकी अब आ गए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ही दीजिए। और एक बार फिर से ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।